भारत देश में भौगलित्ता के आधार पर अलग अलग राज्यों की तरहां खाने का तेल उपियोग किया जाता है। ये साब व्यपारियों के स्टॉक करने के कारण भाव बढ़ रहे हैं। अधिकारी मस्त खा रहे हैं उनकों कमिशन मिलने काई को कहेंगी। दुकानदारों का कहना है कि युद्ध की कारण बड़े व्यपारियों ने तेल के भाव बढ़ा दिये हैं। में महेंगा मिल रहा है तो महेंगा बेच रहे हैं। इसमें हम छोटे दुकानदारों का कोई दोश नहीं है। मोटा मुनाफा तो बड़े व्यपारी ही कमाते हैं। तेल के रेट उपर से बहुत बड़े हैं। सुपर स्टॉकिश के मलब फायदे हैं। इसमें बाकी नॉर्मल व्यापारी तो रोज लेके रोज बेचता है। क्योंकि तेल में बड़ा पैसा लगता। तीस रूपर कम से कम प्रती लीटर के वीशे रेड बड़ गया, जो तेल 130 रूपर लीटर भीकरा तो 107 रूपर लीटर हो गया। आठरा उनिस तॉर पला डबबा बाविस तॉर डबा हो गया। बाकी नॉर्मल तेल है। खंडवा में चेंबर ऑफ कॉमर्स की सचीफ जो स्वें भी एक खाने की तेल की मामले में भारत एक पुभोगता देश है हमारे देश में खाने का तेल लगभग 70% विदेशों से ही आयात किया जाता है रूस और यूक्रेन सनफ्लावर तेल के बड़े निर्यातक है युद्र के कारण सनफ्लावर तेल की आवक कम हो गई है जिससे उसके भी भाव बढ़ गए है इसी वचा से दूसरे तेलों के आयात पर लोड बढ़ने के कारण ये भाव की बढ़ोतरी हुई है खाने का तेल हमारे भारत में कम से कम भी 270-60 लाक टन की पर एरगी खपत है और हमारा भारत देश चुकि उभोक्ता देशों में आता है तेलों के मामले में हमारे यह पर इतना उत्पादन नहीं हो पाता है हमारे हमारे हमारी खपत का करीप परीब 60-70 परशन तेल खाद्य तेल हम लोग विदेशों से आयात करते हैं और अभी पूरी दुनिया के अंदर युद्यों के बादल मन रहे हैं और इसके कारण बहुत सी चीजों के दाम बढ़ गाए है जहां पर जो खाद्य तेल पेदा ह बढ़ गाए है उसी के सपोर्ट में जो दुनिया के अंदर हमारे जित्ते खा देते हैं सोयाबिन है उन्हें पी अधर आई ले उसके वह विश्व इस तरपर बढ़ गाए काफी मात्रा में और जहां से मारे तेल आता अर्जेंटिना ब्राजिल अमेरिका यहां पर इस वर् रूस और युक्रेन के बीच ऐसे ही जंग अगर जारी रही तो खादे तेल के साथ अन्निसामगरियों के दाम भी बढ़ सकते हैं time it मध्य प्रदेश के लिए खंडवा से शेख रिहान की report अगर अब तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें इसके साथ ही चैनल को लाइक, शेर और फॉलो करना बिल्कुल न भूलें हमें इंतजार रहता है आपके कमेंस का